हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SSC VIDYALAYA में। साथियों, अभी हम सभी करने जा रहे हैं plinth to paramount book by neetu singh का वर्ब टॉपिक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज साथियों सबसे पहले वर्ब में हम सभी मीन वर्ब को देखेंगे। इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको हेल्पिंग वर्ब के बारे में, साथ ही साथ कुछ मॉडल्स के बारे में बताया था। तो आज मीन वर्ब से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले सवाल ये उठता है साथियों कि मीन वर्ब कहते किसको है, यानी मीन वर्ब का अर्थ क्या होता है और मीन वर्ब किसी भी सेंटेंस में क्या भूमिका निभाता है। तो मीन वर्ब का अर्थ होता है मुख्य क्रिया, यानी एक ऐसा वर्ब जो मुख्य रूप से किसी वाक्य में, किसी सेंटेंस में प्रेजेंट होता है। दूसरी बात कि अगर कोई वर्ब मीन वर्ब है तो उसका वर्ब फॉर्म बनेगा, यानी आप कह सकते हैं कि कोई भी वर्ब अगर वो मीन वर्ब है तो उसका V one form, V two form, V three form, V four यानी I N G form और वी फाइव फॉर्म ये, अ, अवेलेबल होगा। अगर कोई वर्ब अगर उसका V one, V two, V three form में चेंज हम नहीं कर पा रहे हैं, यानी वो मीन वर्ब नहीं है। तो एक न, एक तरीका ये भी है मीन वर्ब को पहचानने का। अगर हम इस, अ, तरीके से अगर देखना हो किसी सेंटेंस में, जैसे एक सेंटेंस आपके सामने लिखा है I know you, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखें, जो यहाँ पे नो, नो का मतलब क्या होता है, किसी को जानना। इसका मतलब क्या हुआ कि मैं तुम्हें जानता हूं। तो यहाँ जो साथियों नो वर्ब है यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म में है। देखिए सेकंड एग्जांपल क्या है, I knew you. अब देखिए नो का ही सेकंड फॉर्म न्यू होता है। और थर्ड एग्जांपल क्या है, थर्ड है I have known you for two years. अब देखिए नो एक ऐसा वर्ब था, नो एक वर्ब था, इसका फर्स्ट फॉर्म इस सेंटेंस में यूज हुआ, सेकंड फॉर्म इस सेंटेंस में यूज हुआ और थर्ड फॉर्म इस सेंटेंस में यूज हुआ। यानी यहां पे हम कह सकते हैं कि नो जो है साथियों वो यहां पे मीन वर्ब के रूप में था। क्लियर। अब कुछ और एग्जाम्पल के माध्यम से मीन वर्ब को बढ़िया से समझते हैं, मीन वर्ब की भूमिका किसी सेंटेंस में क्या होती है। तो अगर बात करें तो एक सेंटेंस हमारे पास लिखा हुआ है, विंसेंट is playing guitar. कोई लड़का होगा, वो क्या कर रहा है, गिटार बजा रहा है। अब यहां पे देखते हैं, एक एक करके सबके बारे में देखेंगे। सबसे पहले बात करें मीन वर्ब, तो वो क्या कर रहा है, किसी भी एक्शन को दर्शा रहा है। मीन वर्ब क्या कर रहा है साथियों, शोज the action, action को दर्शा रहा है। कोई भी काम, यहां पे काम क्या हो रहा है, गिटार प्ले हो रहा है, तो मेन एक्शन कौन है, प्ले। ठीक है, गिटार बज रहा है, गिटार को बजाया जा रहा है, प्ले किया जा रहा है, तो मेन एक्शन हमारा प्लेइंग। क्लियर है। अब यहां पे सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट वो बंदा है जो गिटार को बजा रहा है। तो सब्जेक्ट के बारे में अगर बात करें तो ये क्या करता है, ये परफॉर्म करता है किसी एक्शन को। कोई भी जो एक्शन हो रहा था, एक्शन कौन सा हो रहा था, प्लेइंग। ठीक है, ये प्ले का जो एक्शन था, ये एक्शन को परफॉर्म कौन करेगा, सब्जेक्ट करेगा। ठीक है, तो मीन वर्ब की भूमिका मैंने पहले बत-, बताई आपको, इसके बाद सब्जेक्ट की भूमिका बताई, इसके बाद बात करें हेल्पिंग वर्ब क्या करेगा। तो साथियों हेल्पिंग वर्ब क्या करेगा, ये सब्जेक्ट और सब्जेक्ट और मीन वर्ब को कनेक्ट करेगा।
ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए मीन हेल्पिंग VERB के रूप में कौन काम कर रहा है, is. Is यहाँ पे हेल्पिंग VERB के रूप में काम कर रहा है। तो इज यहाँ पे सब्जेक्ट यानी विंसेंट और मीन VERB यानी प्लेइंग को कनेक्ट कर रहा है। क्लियर। इसके बाद देखें ऑब्जेक्ट, किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट की भूमिका क्या होती है साथियों, तो ऑब्जेक्ट क्या करता है, एक्शन को रिसीव करता है। ये इसका मतलब क्या हुआ, यानी विंसेंट क्या कर रहा था, प्ले कर रहा था। तो यहां पे सवाल उठेगा किसको प्ले कर रहा था, तब आप जवाब देंगे गिटार को प्ले कर रहा था। तो ऑब्जेक्ट क्या होता है साथियों, हमेशा एक्शन को रिसीव करता है। क्लियर है। चलिए दूसरा एग्जांपल देखें। एक और एग्जांपल है, एक और सेंटेंस है कि I have attended high school. अब यहां पे देखिए मीन VERB की भूमिका कौन निभा रहा है, तो मैंने मीन VERB पहचानने के लिए बताया था कि वैसे VERB जिसका अलग अलग फॉर्म में उसको चेंज करना, मतलब उसका अलग अलग फॉर्म होता हो। जैसे यहाँ पे एक हमें दिख रहा है, एक वर्ड दिख रहा है अटेंड, और इसका यहाँ पे VERB का थर्ड फॉर्म यानी we three form लिखा है अटेंडेड, यानी ये जो अटेंडेड है ये क्या है साथियों, ये मीन VERB है। क्लियर है। अब ये अटेंडेड मीन VERB है, तो इसके साथ जो हेल्पिंग VERB यूज हुआ है वो हेल्पिंग VERB हमारा हैव है। क्लियर है। और सब्जेक्ट I हो गया, तो यहां पे इसका अर्थ क्या हुआ, I have attended high school. तो आई यहां पे सब्जेक्ट था, have helping VERB के रूप में आई और अटेंडेड को कनेक्ट कर रहा था, और ये सारा एक्शन मैंने अटेंड किया, तो क्या अटेंड किया, तो हाई स्कूल, यानी मैं स्कूल गया था, तो जो रिसीव कर रहा है एक्शन को वो हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर है। Your sister was reading a book. अब काम, मेन काम कौन हो रहा है, मीन VERB के रूप में रीड, रीड यहां पे आया, रीड का फोर्थ फॉर्म रीडिंग। क्लियर है। सब्जेक्ट यहां पे your sister और हेल्पिंग VERB के रूप में वाज काम कर रहा है। क्लियर है। तो I think ये जो पूरा मैंने सेंटेंस को ब्रेक कर करके बताया, इससे मैं ये आपको समझाना चाह रहा था कि इस सेंटेंस में मीन VERB की भूमिका क्या होती है और उस सेंटेंस के अलग अलग पार्ट क्या क्या होते हैं और उसकी भूमिका क्या होती है। तो I think आप मीन VERB को अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट है साथियों फॉर्म्स ऑफ VERB. स्टार्टिंग में मैंने साथियों आपको बताया था कि अगर कोई VERB मेन VERB होगा तो उसके अलग अलग फॉर्म्स अवेलेबल होंगे। तो अब हम बात करने वाले कौन कौन से फॉर्म होते हैं VERB के। अगर हम बात करें जो फर्स्ट फॉर्म होता है, जैसे कोई भी VERB अगर मैं उठाता हूं, जैसे यहाँ पे एक VERB है हमारे पास टॉक, तो टॉक जो VERB है साथियों ये फर्स्ट फॉर्म में है, ठीक है। अगर इसका सेकेंड फॉर्म, अब देखिए आपको ये क्लियर करते चलना है, अगर कोई भी VERB फर्स्ट फॉर्म में है तो यानी वो प्रेजेंट में होगा, क्लियर है ये। अगर कोई VERB सेकेंड फॉर्म में, जैसे ये टॉक है, इसका सेकेंड फॉर्म टॉक्ड बन गया, तो ये जो टॉक्ड है ये क्या है हमारा सेकेंड फॉर्म में होगा, और जो सेकेंड फॉर्म होगा वो पास्ट फॉर्म में होगा। क्लियर है। तो यहाँ पे आपका ये चीज़ क्लियर होते चल रहा है कि अगर कोई वो फर्स्ट फॉर्म में है तो वो प्रेजेंट में होगा, कोई VERB सेकेंड फॉर्म में गया तो वो पास्ट में चेंज हो जाएगा, ठीक है।
अगर कोई वर्ब थर्ड फॉर्म में गया तो वो पास्ट पार्टिसिपल बनता है। अब ये पास्ट पार्टिसिपल होता क्या है, ये अभी आपको नहीं सोचना। ये जब मैं आपको वर्ब एडवांस बताऊंगा तो वहां पे मैं बताऊंगा पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है। आपको बस ये समझना है कि ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है। क्लियर है? इसके बाद वर्ब का जो फोर्थ फॉर्म होता है वो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, जिसको हम आईएनजी फॉर्म भी कहते हैं या फिर we four भी कहते हैं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। देखिए अगर कभी भी यहाँ पे इसके बाद मैं कभी भी we one लिखूं तो यहाँ पे वी का मतलब we for verb और वन फॉर फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। तो इसके बाद कभी भी आपके लेक्चर में we one we to ऐसे करके आता है तो आपको ये समझना है we one मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, we to ठीक है यानी सेकेंड फॉर्म, we three यानी थर्ड फॉर्म, we four यानी फोर्थ फॉर्म और वी फाइव यानी फिफ्थ फॉर्म। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे चार फॉर्म ही लिखा है। आपको ये भी समझना है कि जो वी फाइव होता है यानी वर्ब का जो पांचवा फॉर्म होता है, अभी आपके सामने बहुत सारे एग्जाम्पल आएंगे, वहां पे आप देख, देखेंगे कि वर्ब का पांचवा फॉर्म भी प्रेजेंट है। तो अगर आप बात करें तो वी फाइव जो है ये कौन से टेंस में होता है, तो ये भी प्रेजेंट टेंस में ही होता है। जैसे अगर हम बात करें कि एक वर्ब हमारे पास टॉक था तो इसका we one तो ये खुद हो गया, ठीक है, we to talked हो गया, we three भी ये हो गया, we four हमारा टॉकिंग हो गया। तो अगर हम बात करें इसका वी फाइव क्या होगा, तो इसका वी फाइव क्या होता है, ये टॉक में देखिए जनरली जो we one होता है यानी फर्स्ट फॉर्म होता है उसमें यस या फिर ई एस लगाकर हम इसका वर्ब का फिफ्थ फॉर्म बनाते हैं। तो इसका जो वी फाइव फॉर्म होगा साथियों टॉक्स होगा। ये सारा एग्जाम्पल नेक्स्ट स्लाइड में देखने वाले हैं हम लोग। अभी यहाँ पे आपको ये समझना है कि वर्ब के कौन-कौन से फॉर्म्स होते हैं, ठीक है। दूसरा चीज, वैसे लोग जो यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि पास्ट पार्टिसिपल क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या है, तो आप बिल्कुल भी अभी कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ये सारी चीजें मैं क्लियर करूंगा जब वर्ब का एडवांस वाला फॉर्म बताऊंगा, ठीक है। अभी आपको बस आराम आराम से पढ़ना है, ठीक है, ज़्यादा, अ, दिमाग पे लोड नहीं डालना है, जो मैं बता रहा हूँ बस उतना ही समझना है, ठीक है। अब देखिए नीचे कुछ और एग्जाम्पल मैंने लिख रखा है, इसको ये पढ़ने के लिए आप वीडियो को पॉज करें और इसको क्या करें, इसको आप पढ़ें कि कौन सा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। जैसे चलिए एक और मैं करा देता हूँ, ईट। ईट क्या है, एक वर्ब है, ठीक है। ये कौन सा फॉर्म है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है। इसके बाद ईट का जो we to बना एट बना, फिर ईटन थर्ड फॉर्म है, फिर ईटिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल में चला गया फोर्थ फॉर्म। और अगर इसका वी फाइव लिखना होता तो हम क्या लिखते, इसका वी फाइव ये इट्स, ठीक है, वी फाइव क्या हो गया हमारा इट्स। क्लियर है साथियों? तो इस तरीके से आप बहुत सारे वर्ब लिखे हैं अभी और बहुत सारे वर्ब अभी आपके सामने आएंगे, ठीक है। ये सब, अ, एग्जाम्पल के माध्यम से आपको पहले तो एग्जाम्पल भी याद होना चाहिए, दूसरा इसके माध्यम से आपको समझना है कौन सा फर्स्ट फॉर्म है, कौन सा सेकंड फॉर्म है, कौन सा थर्ड फॉर्म है, कौन सा फोर्थ फॉर्म है। क्लियर?
अब आते हैं, अब देखिए वर्ब फॉर्म को अभी आप देखें, अभी आपने देखा कि अलग अलग वर्ब है, जैसे वापस मैं लेके चल रहा हूं, यहाँ पे आपने देखा कि अलग अलग वर्ब हैं और उसका जो जो मतलब जो चेंज हो रहा है we to और we three में वो अलग अलग तरीके से हो रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक सबसे पहला एग्जांपल था टॉक, इसमें मैंने क्या किया we to और we three के लिए सिर्फ लास्ट में ईडी और ईडी ऐड कर दिया, ठीक है। लेकिन एक और यहाँ पे सबसे लास्ट का एग्जाम्पल था गो, जिसको जब हमें चेंज करना पड़ा तो गो गो का जो वर्ब we to form है वो वेंट हो गया, जो we three form है गोन हो गया, यानी ये जो है कोई खास पैटर्न फॉलो नहीं किया, ठीक है। तो अगर जब जैसे ही आप आपने ये देखा कि कुछ ऐसे वर्ब हैं जो कोई खास पैटर्न फॉलो कर रहा है, मतलब उसका V two V three same हो जा रहा है, सिर्फ we one में ईडी ऐड करने से we to और we three बन जा रहा है, लेकिन कुछ ऐसे वर्ब हैं जो जैसे ही we to और we three में चेंज हो रहा है तो वो अपना मतलब वो पैटर्न ही चेंज कर ले रहा है। जैसे गो था, अब गो से डायरेक्ट वेंट हो गया, वेंट से डायरेक्ट फिर गोन हो गया, तो मतलब ये आप ये कह सकते हो कि ये अलग तरीके से मतलब चेंज हो रहा है, ठीक है। तो जैसे ही ये चीज आप नोटिस करते हैं तो यहां पे बात आ जाता है कि वर्ब का फॉर्म कैसे चेंज होता है। तब इस आधार पे, इस बेसिस पे वर्ब को दो कैटेगरी में बांटा गया, ठीक है। अब ये समझ पा रहे हो जो मैंने अभी आपको बोला, इस बेसिस पे कि वर्ब, कोई भी वर्ब फर्स्ट फॉर्म से सेकेंड फॉर्म, सेकेंड फॉर्म से थर्ड फॉर्म कैसे चेंज होगा, इस बेसिस पे वर्ब को दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। तो पहला कैटेगरी है साथियों रेगुलर वर्ब, ठीक है। पहला कैटेगरी क्या है हमारा? पहला कैटेगरी है रेगुलर वर्ब। अब रेगुलर वर्ब किसको कहेंगे? नाम में है रेगुलर, यानी जो कोई खास पैटर्न फॉलो कर रहा होगा। अब कैसा पैटर्न? तो साथियों अभी आपने देखा एक आ, सबसे पहला एग्जांपल मैंने कराया था आपको टॉक, ठीक है। टॉक कैसे चेंज कर रहा था, वापस लेके चलते हैं। टॉक कैसे चेंज कर रहा था, तो लास्ट में हमने ईडी और ईडी ऐड कर दिया, ठीक है, we one में, तो वो चेंज कर जा रहा था। तो रेगुलर वर्ब किसको बोलेंगे? तो a verb that's past and past participle, past मतलब सेकेंड फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल मतलब third form, is made by adding D और ईडी। मतलब कोई भी वो ऐसा वर्ब हो जिसके लास्ट में अगर डी या फिर ईडी ऐड करें और वो सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बन जाए, वो तो वो सारे वर्ब रेगुलर वर्ब में आते हैं। क्या ये चीज क्लियर है? अभी मैं एग्जांपल भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। अब बात करें इरेगुलर वर्ब क्या होता है, तो वैसे वर्ब जो रेगुलर नहीं है, बहुत आसान डेफिनेशन है, वैसे वर्ब जो रेगुलर नहीं है तो वो सारे वर्ब किस में आ गए? इरेगुलर वर्ब में आ गए। आपको सिर्फ रेगुलर वर्ब का डेफिनेशन ध्यान रखना है कि रेगुलर वर्ब किसको बोलेंगे। वैसे वर्ब जिसके लास्ट में डी हो या ईडी हो, यानी आ, आ, वैसे वर्ब जिसके लास्ट में डी या ईडी ऐड करके हम सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बना सकते हैं, वो रेगुलर वर्ब हो गए। और जो रेगुलर वर्ब को छोड़ के सारे वर्ब जो भी रेगुलर वर्ब के पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे, वो कौन से वर्ब हो गए हमारे? वो इरेगुलर वर्ब हो गए। क्लियर है? अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं।
अब देखिए एग्जाम्पल में क्या है, जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पे पुल, ठीक है, इसमें हमने क्या किया, ईडी ईडी लगा दिया, ठीक है। अब देखिए एक्सरसाइज में ईडी ईडी लगा दिया, तो ये सारे जो है, अब देखिए यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे गए हैं, ये सारे एग्जाम्पल हमारे रेगुलर वर्ब के एग्जाम्पल है। इसका जो V2 और V3 form बन रहा है, इसमें क्या हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सीधा ईडी ऐड कर दे रहे हैं। तो रेगुलर वर्ब का डेफिनेशन क्या था कि वैसा वर्ब जिसके फर्स्ट फॉर्म में हम डी या फिर ईडी लगाकर सेकेंड और थर्ड फॉर्म यानी पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म बना सकते हैं, वो रेगुलर वर्ब में आएगा। ये क्लियर है। और बाकी अगर इरेगुलर वर्ब का बात करें, जैसे यहाँ पे हैंग है, इसका V2 क्या बन गया, हंग बन गया, ठीक है, मतलब ये लास्ट में डी या ईडी नहीं लगा, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा कई लोगों को कंफ्यूजन होगा कि हैंग का एक होता है, एक और हैंग होता है। जैसे ये हैंग, हैंग का मतलब क्या हो गया, ये हैंग का मतलब किसी चीज को लटकाना, लेकिन एक हैंग का मतलब होता है साथियों फांसी पे चढ़ाना, ठीक है ना। तो इसका जो V2 और V3 बनेगा, ये हैंग जो है ये रेगुलर वर्ब में आता है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ पे सीखने लायक चीज है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने हैंग लिखा, तो इस हैंग का मतलब क्या हो गया, अगर आप चाहो तो नोट कर सकते हो, ऐसे आपके बुक में लिखा है ऑलरेडी। इस हैंग का मतलब क्या हो गया, अभी और आगे भी आएगा, मैं वहां पे भी क्लियर करूंगा इसे। इस हैंग का मतलब हो गया किसी चीज को टांगना, ठीक है। तो ये तो इरेगुलर वर्ब है क्योंकि ये किसी चीज को टांगने वाला हैंग है, लेकिन जैसे ही एक, एक और हैंग आता है जिसका मतलब क्या होता है, किसी को फांसी पे चढ़ाना, तो ये जो हैंग है साथियों ये हमारा रेगुलर वर्ब है, ठीक है। ये क्या हमारा, ये रेगुलर वर्ब है, ठीक है। और इसका V2 और V3 कैसे बनता है, ये इसका V2 और V3 hanged यानी ईडी और ईडी लगा के, यही आपका V2 है और यही आपका V3 है। तो ये चीज क्लियर रखना है, ठीक है। अब देखिए आप देखोगे इधर कि इस तरफ जितने भी आपके वर्ब हैं, ठीक है, ये कोई भी खास पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे हैं, ठीक है, सब अलग अलग है। तो ये सारे हमारे इरेगुलर वर्ब हो गए, इन सारे वर्ब को आप पढ़ लेंगे, ठीक है। और इधर वाले जितने भी थे ये हमारे रेगुलर वर्ब हो गए। तो I hope यहाँ पे आपको रेगुलर और इरेगुलर वर्ब समझ में आ गया होगा, मतलब उसके बीच का अंतर समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए इरेगुलर वर्ब को भी अलग अलग कैटेगरी में यहाँ पे बांट दिया गया है। जैसे आप जिस बुक को फॉलो कर रहे हैं वहां पे आप पाएंगे कि अलग अलग कैटेगरी में इरेगुलर वर्ब डिवाइड है। तो इरेगुलर वर्ब का डेफिनेशन तो मैंने बता दिया था कि जो कोई खास पैटर्न फॉलो ना कर रहे, इरेगुलर वर्ब। अब इरेगुलर वर्ब में क्या होता है ना, तीन, इसको तीन कैटेगरी में हम लोग बांटते हैं। सबसे पहला टाइप वन। टाइप वन का मतलब क्या कि एक ऐसा इरेगुलर वर्ब जिसका सारा फॉर्म, सारा फॉर्म मतलब उसका we one, ठीक है, we to, we three, जब भी ऑल फॉर्म के बारे में बात होगा तो इसी तीन पे आपको फोकस करना है, क्लियर है। तो टाइप वन में ऐसा वर्ब जिसका तीनों फॉर्म क्या हो, अलग अलग हो, डिफरेंट हो। जैसे एक एग्जांपल मैंने उठा लिया गो, अब गो यहाँ पे we one है तो इसका we to क्या हो गया साथियों, वेंट हो गया, we three क्या हो गया, गोन हो गया। अब अब ध्यान से देखें तीनों फॉर्म अलग अलग है, क्लियर है। तो ये हमारा इरेगुलर वर्ब का टाइप वन हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं टाइप टू। देखिए ये कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आपके बुक में नहीं लिखा गया, तो आप यहाँ पढ़ते हो तो यहाँ पे सिर्फ आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ बुक, बुक के साथ साथ कुछ ऐसी, ऐसा एक्स्ट्रा चीज जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है और आपके एग्जाम में आ सकता है, और साथ ही साथ ऐसा चीज जो आपको बुक को समझने में और हेल्प करे, वो सारी चीजें मैं यहाँ पे बताऊंगा। तो आपसे बस ये रिक्वेस्ट होगा कि आप कनेक्टेड रहें, ठीक है ना। जितनी भी वीडियो अभी और आएगी वीडियो लगातार देखते चलें, आपको कभी भी बुक को बार-बार रिवीजन करने की जरूरत नहीं होगी। इतना, इतना सारा चीज मैं क्लास में बता दूंगा कि आप मतलब बढ़िया से इंग्लिश है ना, जो आप कहते हो जीरो से हीरो, वो लेवल का यहाँ पे तैयारी होने वाला है। आप जीरो, मैं मान रहा हूं कि आप सामने वाला जीरो है आप, लेकिन वहां से हीरो तक का सफर इस लेक्चर में, मतलब ये जो लेक्चर का जो सीरीज चलेगा, ठीक है ना, सेशन, सेशन बाय सेशन, ये सब हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। चलिए अब बात करें इरेगुलर वर्ब का जो टाइप टू फॉर्म होगा, ठीक है, इसमें दो फॉर्म सेम होगा। दो फॉर्म में कौन कौन, वर्ब का सेकेंड फॉर्म और वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल मैंने उठाया सिट, तो सिट तो यहाँ पे we one था, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म था, लेकिन इसका जो we to set और we three set, आप ध्यान से देखें ये, ये जो दोनों है साथियों, ये दोनों सिमिलर है, ठीक है। तो ये टाइप टू हो गया। टाइप थ्री में क्या हो गया, तीनों फॉर्म सेम है। बहुत सारे ऐसे वर्ब फॉर्म आएंगे आपके सामने जिसका तीनों जो है, जैसे यहाँ पे पुट है, पुट पुट पुट, यानी V one V two V three, तीनों क्या है साथियों, तीनों सेम है, ठीक है। तो ये इरेगुलर वर्ब के बारे में था, ठीक है, क्लियर। अब सीधा एग्जाम्पल पे आते हैं, ठीक है, सीधा मतलब वर्ब, अलग-अलग वर्ब को देखते हैं, कित मतलब जो भी वर्ब है, ठीक है, उनको देखते हैं कैसे कैसे वो चेंज कर रहा है। तो जनरली अभी रेगुलर वर्ब से ही शुरू करेंगे, रेगुलर वर्ब पे बाद में आएंगे, ठीक है। तो आपके बुक में जो दिया गया ग्रुप टू I think वो रेगुलर वर्ब में है, बाकी ग्रुप वन जो है ये इरेगुलर वर्ब में आता है, क्लियर है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें, सबसे पहला जो वर्ब है आपका अराइज। अराइज का मतलब क्या होता है, उठना, ठीक है। इसका सेकेंड फॉर्म क्या है, अरोज, थर्ड फॉर्म अरिजन। अब देखिए आपको मेनली फोकस, फोकस करना है we one, ठीक है, we one पे। We one यानी हमेशा जब we one बोलेंगे तो we one का मतलब क्या समझना आपको, प्रेजेंट फॉर्म यानी या फिर फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। We to जब बोलेंगे तो आपको क्या फोकस करना है, माइंड में क्या चलना चाहिए कि ये पास्ट फॉर्म को दर्शा रहा है। जब we three में आप बोलूंगा तो आपको क्या समझना है, ये पास्ट पार्टिसिपल को दर्शा रहा है, क्लियर है। जब मैं we four बोलूंगा तो आपको, आपको आपके ध्यान में आना चाहिए कि ये आईएनजी वाला फॉर्म है। और जब वी फाइव में बोलूंगा तो आपके माइंड में आना चाहिए कि ये यस या ईएस वाला फॉर्म है, यानी we one में यस या ईएस ऐड करके ये फॉर्म बन रहा है, ठीक है। चलिए अगला एग्जांपल, अगला देखते हैं, अगला वर्ब देखते हैं, अवेक। अवेक का मतलब क्या होता है, जागना। तो अवेक का पास्ट फॉर्म यानी सेकंड फॉर्म क्या है, अवेक का अवोक, और थर्ड फॉर्म यानी पास्ट पार्टिसिपल का फॉर्म क्या है, अवेकिन, क्लियर है। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, बी।
बी जो है साथियों, ये एकमात्र ऐसा वर्ब है जो बेस फॉर्म में है। मतलब बी जो वर्ब है, इसका बेस फॉर्म और फ़र्स्ट फॉर्म अलग अलग है, ठीक है? बाकी जितने भी वर्ब हैं, इनके बेस फॉर्म और फ़र्स्ट फॉर्म दोनों सेम है, ठीक है? लेकिन बी ऐसा वर्ब है जिसका बेस फॉर्म अलग है, ठीक है? और इसका फ़र्स्ट फॉर्म में एम या आर, एम और आर जो है ये इसका फ़र्स्ट फॉर्म में आ रहा है, क्लियर है? अब बी का मतलब क्या होता है? होना। इसका अगर पास्ट की बात करें तो पास्ट इसका वाज या वर। अगर हम इसका पास्ट पार्टिसिपल, आप टेंस का बहुत आपने यूज़ किया होगा, ठीक है, वहाँ पे आपने बीन वर्ड को देखा होगा, बीन वर्ब को देखा होगा, ठीक है। तो ये जो बीन है ये बी का ही पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, क्लियर है। अब बी का जो आईएनजी फॉर्म है बीइंग, क्लियर है। अगर आप चाहो तो यहाँ से वाज को हटा सकते हो, ऐसे आ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि वाज हमने यहाँ पे यूज कर दिया, ठीक है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब इसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक है, कई बार एग्जाम में इससे पूछा है, ये कंफ्यूजन कंफ्यूजन क्रिएट करता है आपके आ, आ, जो भी एग्जाम आपका SSC जब आप आपसे एग्जाम लेती है तो कई बार कंफ्यूज करने का प्रयास करती है। अब किससे कंफ्यूज करती है? तो ये जो है इसका अभी अगला जो वर्ब आने वाला है बेयर। बेयर का मतलब क्या होता है साथियों? बेयर का दो अर्थ होता है। एक बेयर, अगर पहला बेयर का बात करें तो इस बेयर का अर्थ होता है जन्म देना, ठीक है। बेयर का अर्थ क्या होता है? जन्म देना। तो इसका जो V2 और V3 बनता है बोर और बॉर्न। एक और बेयर होता है जिसका मतलब होता है किसी चीज को सहन करना, कोई दर्द को, किसी चीज को सहन करना, बेयर। इसका जो V2 होता है, V2 तो सेम होता है, सिमिलर होता है जन्म देने वाले, जन्म देने वाले बेयर से, लेकिन जो V3 होता है बस यहीं पे अंतर है और यहीं पे SSC आपको फंसाता है, ठीक है, आपको फोकस करना है यहां पे, ठीक है। तो आपको याद कैसे रखना है, कई बार होगा कि किसी सेंटेंस में वहां पे V3 use होना होगा और वहां पे जन्म देने वाले वाले भाव का यूज होगा, लेकिन वहां पे V3 के जगह पे बॉर्न यूज कर देगा। और कई ऐसा जगह होगा जहां पे सहन करना, ठीक है, किसी भी चीज को सहन करने के बारे में बात होगा और वहां पे वर्ब के थर्ड फॉर्म, वहां पे V3 के जगह पे आपको ये वाला बॉर्न दिखाई देगा। तो आपको बस ये यहां पे फोकस रखना है कि जहां पे एक्स्ट्रा ई आ रहा है V3 में, जहां पे एक्स्ट्रा ई आ रहा है वो सहन करने वाले, किसी भी चीज को सहन करने वाले बेयर का पार्ट है, ठीक है। और जहां पे ई नहीं है इसका मतलब जन्म देना, ठीक है, उसका V3 form है। तो ये चीज यहां पे आपको ध्यान रखना है। क्लियर है साथियों? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है बिकम। बिकम मतलब किसी कोई आ, मतलब कोई चीज बिकम मतलब बन रहा है, ठीक है। बिकम V2 क्या हो जाएगा? Became, V3 become, become became become. इसके बाद आगे बात करते हैं नेक्स्ट बिगिन। बिगिन का मतलब शुरुआत करना, आरंभ करना, बिगिन बिगैन बिगन। चलिए अगला है बाइट। बाइट का मतलब दांत से काटना, ठीक है। बाइट, बाइट का मतलब क्या होता है साथियों? दांत से काटना।
अब इसका बीट वी टू क्या होता है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म बीट। अब देखिए यहाँ पे आपको एक चीज मैं बता रहा हूँ कि अगर कभी भी जैसे यहाँ बी वर्ब का सेकेंड फॉर्म we to क्या है, बीट है, ठीक है। अब यहीं से आपको कुछ कुछ और चीज़ें क्लियर हो जाएगी यहाँ पे। जैसे यहाँ से अगर हमें वी थ्री बनाना हो तो बीटेन क्यों बन गया, ठीक है। जैसे बहुत लोगों के मन में डाउट होता है कि डबल टी हमने क्यों कर दिया। तो देखिए यहाँ पे रूल ये है कि जब कभी भी जैसे यहाँ पे we to में बीट है ना, तो लास्ट में क्या आपको दिखा, सबसे बीट का जो लास्ट लेटर है वो क्या है साथियों, वो हमारा कॉन्सोनेंट है, है ना। तो अगर कभी भी किसी भी, जैसे यहाँ पे मैं अलग से लिखता हूँ, अगर जैसे यहाँ पे बीट है, ठीक है, तो लास्ट वाला पोर्शन क्या हो गया, ये ये हमारा कॉन्सोनेंट हो गया, क्लियर। और उसके पहले एक सिंगल वॉवेल मिले, ठीक है, इसके पहले क्या मिले, सिंगल वॉवेल। कोई भी आपको जैसे एक हमारा वर्ब दिखा we to form में बीट दिखा, लास्ट वाला क्या था हमारा कॉन्सोनेंट था, उससे पहले क्या था सिंगल वॉवेल था। तो इसका जब हमें we three में चेंज करना हो वर्ब का थर्ड फॉर्म में, तो हम क्या करते हैं, सीधा कॉन्सोनेंट को डबल करते हैं, ठीक है, ये रूल है, कॉन्सोनेंट को डबल करते हैं। इसके बाद ई एन या फिर ई डी लगाते हैं। जैसे यहाँ पे देख आपने देखा कि बीट में टी क्या था, कॉन्सोनेंट था, और इसके पहले सिंगल वॉवेल था आई। तब जब हमें इसे इसका वर्ब का थर्ड फॉर्म जब वी टू से we three में जब चेंज करना था हमें, तब हमने क्या किया कि टी यानी कॉन्सोनेंट को डबल कर दिया और इसके बाद हमने ई एन लगा दिया, तो यहां बन गया बिट से बिटेन। ये क्लियर है। अब यहां पे मैं ये भी आपको बताऊंगा कि जैसे यहां पे बाइट था, ठीक है, अब यहां से बाइटिंग क्यों बन गया, मतलब ई कहां पे गायब हो गया, ठीक है, बहुत लोगों के मन में आता है। जैसे जनरली क्या होता है, कई सारे ऐसे वर्ब होते हैं जिसमें क्या करते हैं हम सीधा I N G लगाते हैं, लेकिन कई सारे ऐसे वर्ब होते हैं जो सीधा सीधा नहीं बन पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप, आप, आप यहाँ पे फोकस करेंगे आप, जैसे बाइट लास्ट में क्या था साथियों, लास्ट में ई था, ठीक है, ई मतलब वॉवेल, ठीक है, तो लास्ट में यहाँ पे वॉवेल था। तो अगर किसी भी वर्ब के लास्ट में वॉवेल मिले आपको, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, सिंपली वॉवेल को गायब करते हैं। जैसे कुछ और एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं, जैसे आप यहां पे देखें, एक एग्जांपल हमारे पास है बाइट, लास्ट में क्या था हमारा, ये हम कन्वर्जन देख रहे हैं we one से we four, यानी फर्स्ट फॉर्म से फोर्थ फॉर्म में कैसे कन्वर्ट होता है, ठीक है। इसमें कई लोगों को कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैं ये चीज क्लियर कर रहा हूं, ठीक है। जैसे बाइट एक वर्ड था, इसमें लास्ट में क्या था हमारा, वॉवेल था, तो हम इसका जब we four में चेंज करेंगे तो वॉवेल को यहां से गायब करेंगे, क्लियर है। वॉवेल हमने गायब किया और सीधा I N G form add करेंगे, तो यहां पे क्या हो गया, ई जो है हमारा गायब हो गया, क्लियर है। अब अगला देखिए राइड, राइड में ई को आप गायब करिए और इसमें I N G add कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है लाइक, ई को हटाइए, I N G add करिए। लेकिन दिक्कत कहां होती है, दिक्कत होती है कि अगर लास्ट में वॉवेल ना मिले कॉन्सोनेंट मिल जाए। जैसे यहां पे देखिए टी, तो यहां पे क्या दिख गया हमें, कॉन्सोनेंट दिख गया। तो कई ऐसे वर्ब होते हैं कि अगर लास्ट में कॉन्सोनेंट दिख जाए, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, उस कॉन्सोनेंट को डबल करते हैं। मतलब ये देखिए, ये सब एक्सेप्शन वाले पोर्शन है, ठीक है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि ये लगभग आप हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ नहीं कर सकते, ठीक है। कई कई ऐसा जगह मैं खुद ही आपको अभी कंफ्यूज करने वाला हूँ, ठीक है, मैं खुद ही आपको अभी कंफ्यूज करूंगा। मतलब कुछ ऐसे वर्ब आपके सामने रखूंगा जो इस रूल को वायलेट कर रहे हैं, लेकिन आप जो रूल है, जो जो मैं बता रहा हूं बस उस पर आपको फोकस रखना है। मतलब जो आपके मेजर वर्ब फॉर्म है इससे आपको याद हो जाएंगे, मतलब याद करने में आ, बहुत हेल्प मिलेगी आपको। जैसे आप देखें कि ये जो ये जो वर्ब है सीट, लास्ट में क्या था, कॉन्सोनेंट था, तो अगर कॉन्सोनेंट लास्ट में दिखे तो सीधा कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे और आईएनजी ऐड करेंगे, ठीक है। लास्ट में कॉन्सोनेंट दिखा, अब, अब वापस से वो रूल याद करिए, कॉन्सोनेंट दिखे तो डबल नहीं करेंगे, कॉन्सोनेंट दिखे, जैसे मैंने यहां पे लिख रखा था इससे पहले कि कॉन्सोनेंट दिखे, ठीक है, तो कॉन्सोनेंट से पहले सिंगल वॉवेल भी होना चाहिए, ठीक है, ये समझ पा रहे हैं आप। कॉन्सोनेंट दिखा तो कॉन्सोनेंट से पहले सिंगल वॉवेल भी होना चाहिए, कॉन्सोनेंट से पहले सिंगल वॉवेल भी होना चाहिए, ठीक है। तो अगर ऐसा दिखा तब हम कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे। क्या ये चीज क्लियर है? जब लास्ट में कॉन्सोनेंट दिखा, उससे पहले सिंगल वॉवेल दिखा, तब हम उसे डबल करेंगे और तब आईएनजी ऐड करेंगे, तब हम उस कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे, तब आईएनजी ऐड करेंगे। क्या ये चीज क्लियर है? अब वापस चलिए, जैसे यहां पे एक और एग्जांपल था बिकम। अब लास्ट में हमें क्या दिखा साथियों, यहां पे लास्ट में दिखा वॉवेल, तो हम क्या करेंगे, सिंपली वॉवेल को रिमूव करेंगे और आईएनजी ऐड करेंगे, ठीक है, क्लियर है ये। लेकिन जैसे हमें दिखा बिगिन, लास्ट में क्या दिखा हमें, यहां पे लास्ट में क्या दिख रहा है, लास्ट में यहां पे दिखा कॉन्सोनेंट दिखा। मैंने कॉन्सोनेंट का रूल क्या बताया था आपको कि अगर कॉन्सोनेंट दिखे और उसके पहले सिंगल वॉवेल हो, जैसे एन के पहले क्या साथियों सिंगल वॉवेल है, तो हम सीधा कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे, कॉन्सोनेंट को डबल करेंगे और आईएनजी ऐड करेंगे। तो क्या ये रूल समझ में आया आपको कि अगर लास्ट में वॉवेल हो और लास्ट में कॉन्सोनेंट हो, तब इसका जो वर्ब फॉर्म we four बनाते हैं, ठीक है, आईएनजी फॉर्म बनाते हैं, कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो भी एग्जांपल आएगा मैं सारे we four को डिस्कस नहीं करूंगा, आपको बस वो समझते चलना है, ठीक है। क्या यहां तक क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए इसके बाद अगला अगला वर्ब है साथियों ब्लो। ब्लो का मतलब क्या होता है? बहना। बहना मतलब क्या बहना? तो हवा का बहना, हवा का चलना। आप बोलते हैं ना कि कितना मतलब बढ़िया हवा बह रहा है, कितना बढ़िया हवा चल रहा है। तो ब्लो का मतलब क्या होता है? हवा का चलना। ब्लो का second form blow, blew, blown, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट बाइंड। बाइंड मतलब बांधना। किसको बांधना? कोई गट्ठर को बांधना, ठीक है। बाइंड का मतलब होता है बांधना। बाइंड का we to form क्या है? Bound, bound, bind, bound, bound. Clear है ये?
चलिए अगला है अगला है साथियों बिड। अब देखिए बिड का यहाँ पे लिखा है बिड, बिड का मतलब आज्ञा देना। बिड दो होता है, ठीक है, मतलब बिड का दो अर्थ होता है। एक तो बिड का मतलब आज्ञा देना या किसी को अभिवादन करना, इसका एक अलग फॉर्म है, ठीक है। बिड का दो अर्थ, पहला अर्थ आज्ञा देना, दूसरा अर्थ अभिवादन करना। तो ये दोनों का we to और we three form same रहता है, बिड, बेड, बिडन, ठीक है। लेकिन एक और बिड होता है जिसका मतलब बोली लगाना। आप सभी लोग आईपीएल का मैच देखते होंगे, तो आईपीएल जब होता है तो उससे पहले क्या होता है, खिलाड़ियों पे बोली लगता है, ठीक है, बिडिंग होती है। आपने सुना होगा ये वर्ड बिडिंग। तो ये एक, एक और बिड है जिसका मतलब होता है बोली लगाना। तो इसका जो we to और we three form है साथियों, ये बिड ही होता है, मतलब ये सीधा सेम रह जाता है। आप याद करिए इरेगुलर वर्ब मैंने जब आपको बताया था तो मैंने बताया था कि एक ऐसा आ, कुछ ऐसे वर्ब भी होते हैं जिसका तीनों फॉर्म सेम होता है। मैंने आपको इरेगुलर वर्ब में बताया था। तो उसी इरेगुलर वर्ब का ये पार्ट है। इसका क्या तीनों फॉर्म सेम है, जैसे बिड बिड बिड। इसका मतलब ये कौन सा बिड है, ये बोली लगाने वाला। लेकिन अगर बिड का अर्थ आज्ञा देने से हो या बिड का अर्थ अभिवादन करने से हो तो इसका मतलब क्या हो, इसका जो we to और we three बनेगा कैसे बनेगा, इसका we to bed और we three बिडन में कन्वर्ट होकर बनेगा। क्लियर है। चलिए अगला ब्रेक। ब्रेक का मतलब तोड़ना, तो ब्रेक ब्रोक ब्रोकन। अब देखिए ब्रोकन जो है साथियों ये we we three form है, पास्ट पार्टिसिपल। कई बार इसका एग्जांपल एज एडजेक्टिव भी यूज करते हैं, जैसे ब्रोकन चेयर, ठीक है। मैं आगे ये सब कराने वाला हूं, बस बीच में ऐसे डिस्कस कर रहे हैं। जब आपका एडवांस वर्ब मैं आपको कराऊंगा ना तो बहुत बढ़िया तरीके से बताऊंगा। चलिए एक मैं बता रहा हूं, जैसे ऐसे ब्रोकन चेयर, ब्रोकन चेयर। देखिए यहाँ पे ब्रोकन क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे ब्रोकन जो है हमारा वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ब्रोकन जो है साथियों ये एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहा है, ठीक है। ये जो ब्रोकन है एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे चेयर जो है नाउन है। क्लियर है। इसका अर्थ क्या होगा, टूटी कुर्सी, ठीक है, ब्रोकन चेयर। चलिए आगे अगला, अगला वर्ब है चोज। चोज का मतलब चुनना, चोज चोज चोजिन, ठीक है। अगला है क्लिंग। क्लिंग का मतलब होता है चिपटना। देखिए ये थोड़ा कंफ्यूजिंग वर्ब था तो इसके लिए मैंने एग्जाम्पल भी रखा है तैयार। क्लिंग का मतलब चिपटना, इसका we to होता है क्लंग, we three होता है क्लंग, ठीक है। क्लिंग क्लंग क्लंग। अब चिपटना का अर्थ बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है, क्लिंग का अर्थ। तो मैंने यहां पे एक एग्जाम्पल लिख रखा है कि राम क्लंग टू मोनिका जाम, मतलब राम जो है वो मोनिका के बाहों से चिपट गया। चिपट मतलब आप ऐसे कह सकते हो कि उसके मतलब बाहों से लिपट गया, चिपटना मतलब लिपटना, ठीक है। ये एग्जाम्पल के माध्यम से आप इस वर्ब को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ ये नाम का खत्म नहीं करना है साथियों, आपको समझाते हुए खत्म करना है, ठीक है ना।
ये क्लियर है क्लिंग। चलिए आगे कम, कम तो इजी वर्ब है, कम केम कम, ये आप लोगों ने पहले कर रखा है। आगे बढ़ते हैं। चलिए डिग, डिग का मतलब क्या होता है? डिग का मतलब खोदना, क्या खोदना? जमीन वगैरह, ठीक है ना, जमीन को खोदते हैं, डिग यूज करते हैं, डिग डग डग। अगला है डू, डू मतलब कोई काम को करना, डू डिड डन। अगला है ड्रॉ, ड्रॉ मतलब खींचना, ठीक है, आप ड्रॉ करते हैं ना कोई चीज, जैसे मैं यहाँ पे जैसे कोई चीज ऐसे ऐसे खींच रहा हूँ, ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए ड्रॉ ड्रू ड्रॉन। अगला है ड्रिंक, ड्रिंक का मतलब पीना, ठीक है, कोई भी चीज आप पीते हो, ठीक है, कोई भी लिक्विड पीते हो, ड्रिंक यूज करते हैं वहां पे, ड्रिंक ड्रैंक ड्रंक। अगला है ड्राइव, ड्राइव का मतलब क्या? चलाना, ड्राइव ड्रोव ड्रिवन। अगला है eat, simple easy easy verb है, ईट एट ईटन। अगला है फॉल, फॉल का मतलब गिरना, फॉल फिल फॉलन, फॉल का मतलब कहीं से गिरना नीचे, ठीक है। अगला है फाइंड, फाइंड का मतलब पाना, फाइंड फाउंड फाउंड, ठीक है। अगला है फ्लाई, फ्लाई का मतलब उड़ना या फिर उड़ाना, दोनों होता है, ठीक है। फ्लाई का अर्थ आपको जानना है, फ्लाई मतलब उड़ना या फिर उड़ाना। इसका we to क्या होता है? फ्लाई का फ्लू और फ्लोन। आप पाओगे कि जितने भी we to और we three में चेंज कर रहे हैं हम, कोई भी फिक्स पैटर्न नहीं है, यानी ये सारे जितने भी वर्ब हम लोग पढ़ रहे हैं ये इरेगुलर वर्ब में पढ़ रहे हैं। अब इरेगुलर वर्ब में अब मैंने बताया तीन टाइप के थे, कुछ ऐसे थे जिसका तीनों अलग अलग, जैसे ये देखिए फ्लाई अलग था, फ्लू अलग था, फ्लोन अलग था, तो ये अलग टाइप का बन गया। कुछ ऐसे आपने आ, आप, आप पाओगे यहाँ पे कुछ ऐसे हैं जिसका दो फॉर्म, दो फॉर्म क्या है, we to और we three वाला सेम है, ठीक है। और कुछ जैसे यहाँ पे आप देखो इसके ऊपर फाउंड और फाउंड क्या हो गया, सिमिलर मिल गया, ठीक है, we to और we three. लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो तीनों ही मतलब अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ऐसे मिलने वाले हैं। ये सारा यो, ये जो ग्रुप चल रहा है ये इरेगुलर का चल रहा है। बस कोई भी वर्ब आपके सामने आए तो आप ये क्लैरिफाई कर पाएं, आप ये समझ पाएं कि ये कौन से फॉर्म का, कौन से ग्रुप का है, ठीक है, ये आपको समझना है। अब देखिए मैंने कुछ एक्स्ट्रा यहाँ लिख रखा है, कुछ कंफ्यूजिंग यहाँ पे होता है, कुछ कंफ्यूजन होता है लोगों को, कई, कई विद्यार्थियों को कंफ्यूजन होता है यहाँ पे। जैसे ड्रिंक का जो we three form था साथियों ड्रंक, ठीक है, तो ड्रंक तो हमारा we three form है, ठीक है। तो जब इस, इसका एडजेक्टिव के रूप में यूज करना होता है तो ड्रंकन हो जाता है, ठीक है, ड्रंक नहीं ड्रंकन, ठीक है। आपको ये जानना है कि जब ऐसे जनरली क्या है कि कोई भी we three है जब उसका एज एडजेक्टिव फॉर्म सेम लिख देते हैं, ठीक है। तो लेकिन जब जो ड्रंक होता है इसका एडजेक्टिव फॉर्म, ठीक है, कभी भी अगर यूज करना होता है पास्ट पार्टिसिपल के रूप में तो ये ड्रंकन हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अब ये सारा जितना भी मैं वर्ब करा रहा हूं ना, ये आपको सीधा सीधा रटना है, याद करना है, ठीक है। जो चीज मैं बता रहा हूं सीधा वन लाइन में एकदम करते चलना है, ठीक है, कोई भी बात के लिए नहीं छोड़ना है। जितना भी वर्ब फॉर्म मैं करा रहा हूं आपको, जितने भी वर्ब फॉर्म आपके बुक में दिए गए हैं, कुछ एक्स्ट्रा भी मैं लिखवा दूंगा, वो सारे वर्ब फॉर्म आपको याद होने चाहिए अगर आप इंग्लिश पे कंप्लीट कमांड चाहते हो तो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला अगला वर्ड है forbid. Forbid, forbade, forbidden. Forbid का मतलब क्या होता है साथियों? फॉरबिड का मतलब होता है मना करना, ठीक है, फॉरबिड। चलिए अगला देखते हैं फॉरगेट। फॉरगेट, फॉरगॉट, फॉरगॉटन।
अब देखिए फॉरगेट का मतलब भूल जाना, ये गेट से ही बना है। आगे देखिए यहाँ पे नीचे में गेट भी लिखा है, ठीक है, गेट पाना, तो गेट गॉट गॉट, तो गेट से ही फॉरगेट बना है, ठीक है। अगला देखिए फ्रीज, फ्रीज का मतलब जमना, जैसे हम अगर हम चले गए बर्फ में, हम खुद उतर गए, ठीक है, तो हम क्या होंगे, जम जाएँगे ठंड के कारण। लेकिन हम पानी को जमाते हैं, ये दोनों में अंतर समझ रहे हैं आप, जमना और जमाना दोनों में अंतर है। हम खुद जमते हैं और पानी या कोई चीज को हम जमाते हैं, क्लियर है। तो फ्रीज, फ्रोज, फ्रोजन, ये क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या है, give, give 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 given. ये गेट वाला तो क्लियर हो गया था, गेट गॉट गॉट। अब यहाँ पे कई लोगों को कंफ्यूजन ये होता है कि ये जो गॉट है we three, ठीक है ना, कई बार उनको गॉटेन यहाँ लिखा मिलता है, तो वास्तविक में जो गॉटेन है साथियों वो हमारा एडजेक्टिव वाला फॉर्म होता है, ठीक है। ये जो गेट का जो गॉटेन बनता है वो एडजेक्टिव होता है। अगर we three के बारे में बात करें तो गॉट ही होता है, ठीक है, गेट गॉट गॉट, ये क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गिव, गिव मतलब कोई चीज को देना, कोई आप सामान किसी को देते हो तो गिव, या आप मांगते हो कि हमें ये दे दो, गिव, गिव मी समथिंग, ठीक है, गिव गिव गिवन। अगला है ग्रिंड, ग्रिंड, ग्रिंड का मतलब क्या होता है साथियों, पीसना। ग्रिंडिंग मशीन आप सभी के घर में है, ठीक है, ग्रिंड ग्राउंड ग्राउंड। अगला है ग्रो, ग्रो का मतलब बढ़ना या फिर उगना, ग्रो ग्रू ग्रोन। हैंग, वापस आ गए हैंग पे, है ना। हैंग मैंने अभी अभी जस्ट कुछ देर पहले आपको कराया था। हैंग का मतलब किसी चीज को लटकाना, तो अगर किसी चीज को लटकाने वाला हैंग हो तब तो we to और we three क्या होगा, हंग और हंग, ठीक है। लेकिन अगर हैंग का मतलब फांसी लगाना हो, अगर हैंग का मतलब क्या हो, अगर हैंग का मतलब फांसी लगाना हो तो इसका जो we to और we three है ये इस तरीके से बनेगा, ईडी लगाकर। तो अगर मैं यहां पे आपसे सवाल पूछूं कि ये जो हैंग है ये कौन सा, ये जो हैंग है हमारा ये कौन से ग्रुप का है, मतलब कौन सा, रेगुलर या इर्रेगुलर, तो आप यहां पे जवाब दोगे कि ये तो रेगुलर वर्ब है, है ना। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आप बताओ ये वाला हैंग कौन सा है, रेगुलर या इर्रेगुलर, तो ये हमारा इर्रेगुलर वर्ब है और ये हमारा रेगुलर वर्ब है। क्या ये चीज क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सेशन कैसा लग रहा है आप जरूर बताइएगा कमेंट में, है ना। सेशन इंटरेस्टिंग लग रहा है, ठीक है, ये सब आप कमेंट में जरूर बताइए सेशन कैसा लगा, लास्ट में बता सकते हैं आप। इससे क्या होता है, मैं पता चलता है कि आप कैसा मतलब महसूस कर रहे हो सेशन में, मैं कैसा आपको महसूस करा पा रहा हूँ। मतलब हमारी ये कोशिश होती है कि आपको हंस, हंसाते, मतलब एकदम, मतलब एकदम लाइट माहौल में रख के पूरा जो है ना, जैसे आप सोच के आते हो कि हमें वो पढ़ना है, तो हमारा, हमारी कोशिश भी ये होती है कि कोई भी चीज़ आप जिसके लिए यहाँ पे आओ वो तो मैं कराऊं, लेकिन बहुत ही आराम आराम से, मतलब आपके दिमाग पे बिना बोझ डाले, ठीक है, मतलब मस्ती में पूरा सभी चीज़ों को सीख जाना है, ठीक है। चलिए आगे, अगला वर्ब क्या है हमारा, हाइड। हाइड का मतलब छिपना या छिपाना, हाइड हिड हिडन।
अगला है होल्ड। होल्ड का मतलब थामना, किसी चीज को थामना, होल्ड। होल्ड का we to क्या बनेगा, हेल्ड, हेल्ड, ठीक है। अगला है साथियों, अगला वर्ब है नो। नो सबसे पहले आया था, याद करिए, नो का मतलब जानना, नो, न्यू, नोन, ठीक है। सबसे पहला जो एग्जाम्पल आया था वो वहां पे ये तीनों फॉर्म यूज था, वहां वहीं से मैंने स्टार्ट ही किया था मीन वर्ब का डेफिनेशन, ठीक है। चलिए अगला बात करते हैं लाई। लाई का मतलब क्या होता है साथियों, लाई का मतलब लेटना, लाई ले लेन, ठीक है। लाई का मतलब क्या होता है, लेटना, लाई ले लेन। अब देखिए लाई के बारे में जब इसका आप ध्यान दोगे, देखिए जनरली मैं बाकी सारा, बाकी सारा जो भी we four है इस पर मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं, क्योंकि सीधा सीधा वो रूल फॉलो कर रहा है जो मैंने आपको बताया। जैसे हाइट था, लास्ट में वॉवेल था, वॉवेल को हमने हटा दिया, I N G add कर दिया, ठीक है। अब लास्ट में देखिए होल्ड है, लास्ट में कॉन्सोनेंट था, इससे पहले सिंगल वॉवेल नहीं था तो सीधा हमने I N G add कर दिया। अगर सीधा, अगर इससे पहले सिंगल वॉवेल होता तो हम डबल कॉन्सोनेंट करके I N G add करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ डब्ल्यू है, लास्ट में जैसे यहाँ पे देखिए के एन ओ डब्ल्यू, अब यहाँ पे देखिए डब्ल्यू क्या है साथियों, हमारा कॉन्सोनेंट है, इससे पहले ओ क्या हमारा सिंगल वॉवेल है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे क्या कॉन्सोनेंट डबल किया जा सकता था। मैंने रूल क्या बताया था, वापस लेके चलते हैं, मैंने आपको रूल क्या बताया था कि अगर लास्ट में कॉन्सोनेंट दिखे, ठीक है, ये जैसे कोई भी कॉन्सोनेंट है उससे पहले हमारा वॉवेल दिखे तो सीधा कॉन्सोनेंट को सिंगल वॉवेल दिखे तो कॉन्सोनेंट को क्या करते हैं हम डबल करते हैं, I N G add करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है, यहाँ पे डब्ल्यू क्या है साथियों, हमारा कॉन्सोनेंट है, और ओ क्या है हमारा सिंगल वॉवेल है, ठीक है। तो क्या यहाँ पे डब्ल्यू डबल किया जा सकता था, तो इसका आंसर है नहीं, ठीक है। मैंने खुद बोला वहां पे कि मैं खुद आपके सामने अभी एक्सेप्शन रखने वाला हूं, खुद मैं आपको कंफ्यूज करने वाला हूं, ठीक है ना। तो कुछ ऐसे एक्सेप्शन है, ठीक है ना, जो आपके ये बने बनाए रूल को फॉलो नहीं करते, ठीक है। बोलते हैं कि हमारा मतलब है ना, my life my rule, वही है ये सब, ठीक है। लेकिन जो भी बाकी मैक्सिमम रूल फॉलो करते हैं उनको आपको रूल से ही याद रखना है, ठीक है। रूल से क्या होता है, याद करने में हमें आसानी होती है। तो अगला देखिए एक और नया रूल मैं बताने जा रहा हूं। जैसे अगला जो हमारा वर्ब था लाई, तो इसका ऐसे जब कभी भी आपको ऐसे वर्ब दिखे जिसके लास्ट में आई ई, ठीक है, ऐसे दिखे, जैसे और कौन कौन से वर्ब हो सकते हैं, लाई है, फिर एक वर्ब मिलेगा आपको डाई, फिर एक वर्ब मिलेगा वाई। वाई का मतलब क्या होता है, वाई का मतलब होता है किसी से कंपटीशन करना, ठीक है ना। ये जो वाई लास्ट में लिखा हुआ है इसका मतलब किसी से कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा करना, वाई, ठीक है। तो कभी भी ऐसे दिखे जिसके लास्ट में आई ई रहे आपको, ठीक है, कभी भी ऐसे वर्ब दिखे जिसके लास्ट में आई ई रहे और उसके साथ हमें I N G add करना हो, तो इसका रूल क्या कहता है, इसका रूल कहता है सीधा आप आई ई को रिमूव करिए और I N G add करिए, ठीक है, सॉरी आई ई को रिमूव करिए और वाई के साथ I N G को ऐड करिए, ठीक है। जैसे लाई था, आई को हमने रिमूव कर दिया और वाई के साथ I N G add कर दिया, तो आप देखें ये क्या बन गया, लाई से लाइंग, ठीक है। सेम इसी तरीके से अगर डाई था तो डाई से क्या बनेगा, डाइंग, वाई से वाइंग, ठीक है।
ये क्लियर हो गया होगा, ये चीज कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं रही होगी आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं, राइड। अब देखिए राइड, राइड का मतलब होता है सवारी करना, ठीक है, राइड, रोड, रिडन। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ये जो है, अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि ये जो राइड वर्ब है कौन सा, रेगुलर या इर्रेगुलर, तो आप तो आसानी से बोल दोगे कि ये इर्रेगुलर। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इर्रेगुलर में कौन सा है, कौन से टाइप का है ये, ठीक है, टाइप वन है, टाइप टू है, टाइप थ्री है, तो आप जवाब देंगे कि इसका तो तीनों फॉर्म है ना, कि तीनों फॉर्म सर इसका क्या है, अलग अलग है, ठीक है। मैंने बताया था ना कि जो इर्रेगुलर वर्ब है वो भी तीन तरह का होता है, एक, एक टाइप होता है जिसका तीनों, तीनों फॉर्म क्या होता है वो सेम होता है, एक जिसका दो फॉर्म सेम होता है, एक होता है जिसका तीनों फॉर्म अलग अलग होता है। तो ये वो टाइप वाला है जिसका तीनों फॉर्म अलग अलग है, यानी ये टाइप वन वाला इरेगुलर वर्ब है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, रिंग। अब देखिए आप यहाँ पे अगर आप we four पे ध्यान दोगे तो यहाँ पे वही हुआ है, लास्ट में क्या था हमारा, लास्ट में क्या था, वॉवेल था, लास्ट में वॉवेल है यहाँ पे इसके, तो लास्ट में अगर वॉवेल है सीधा वॉवेल को हटाते हैं, ठीक है, वॉवेल को हटाते हैं, I N G add करते हैं, राइडिंग, ठीक है। तो मैक्सिमम जगह पे ये रूल काम करेगा, ठीक है, कहीं कहीं पे फेल होगा वो, और भी एक्सेप्शन आपके सामने आएंगे, मैं वहां पे आपको याद दिलाऊंगा। जैसे नो था, नो में मैंने आपको याद दिलाया, तो आपको सीधा मैंने बोला है एक लाइन में, आपको सीधा सीधा रटना है, इसे याद करना है, ठीक है ना। याद करोगे आप तो चीज़ें बहुत बढ़िया से समझ में आएगी आने, जब आप इसका यूज करोगे ना तो आपको ये चीज़ क्लियर पता चलेगा। आपको ये ध्यान होना चाहिए कि इसका V two, V three, V four form क्या क्या है। अभी जब एरर कराएंगे आपको और भी सेंटेंस इंप्रूवमेंट कराएंगे, वहाँ पे ये सारी चीज़ों की ज़रूरत होगी वहाँ पे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, रिंग। रिंग का मतलब होता है साथियों, जैसे कोई भी बेल क्या होता है, रिंग होता है, ठीक है, बजता है, तो रिंग का मतलब बजना भी होता है, रिंग का मतलब बजाना भी होता है, ठीक है। तो रिंग का we to rang rung, ring rang rung, clear है ये। अगला राइज। राइज का मतलब होता है उठना। जैसे आप जनरली क्या राइज, जैसे sun rises in the east, आपने बचपन से सुना ये लाइन, मतलब सूरज क्या कर रहा है, उग रहा है, ठीक है। तो राइज का मतलब उगना, राइज का मतलब उठना, ठीक है। और राइज का एक और अर्थ होता है, इसका मतलब होता है तरक्की करना, ठीक है। जब आप अपने जीवन में तरक्की करते हो तो वहां पे भी राइज वर्ब का यूज हम करते हैं। तो राइज का we to और we three क्या बनेगा, राइज रोज राइजन, ठीक है, राइज रोज राइजन। तो ये तीन जो मतलब ये, ये जो मतलब वर्ब हैं, ये कौन से वर्ब में आ गए, इरेगुलर वर्ब टाइप वन में आ गए, क्योंकि ये ती-, आप देखोगे तीनों जो है V one, V two, V three, तीनों ये अलग अलग है। क्लियर है? चलिए आगे, आप यहाँ भी देखोगे जब इसका we four बना है तो इसमें क्या किया गया है, लास्ट में क्या था हमारा, वॉवेल था, वॉवेल को यहाँ से हटाया गया, I N G add किया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है साथियों सी। सी मतलब देखना, ठीक है। तो सी बहुत आसान था ये, सी का we to बनेगा सौ और we three बनेगा सीन, सी सौ सीन, ठीक है। चलिए अगला है सेक। सेक का मतलब होता है हिलाना, ठीक है, किसी भी वस्तु को, किसी भी चीज को जब आप हिलाते हो तो सेक, ठीक है।
तो सेक का जो we to बनेगा क्या बनेगा, सेक का सोक और सेकेंड, सेक सोक सेकेंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले VERB पे आते हैं। अगला VERB है साइन, ठीक है, सूरज चमकता है, ठीक है, आप यूज करते हैं ना सूरज चमकता है, तो वही चमकना का अर्थ होता है शाइन, ठीक है। देखिए, और ये शाइन जब बोलते हैं ना तो ये शाइन, ये स नहीं होता, ये ये वाला श होता है, शाइन, ठीक है, क्लियर है, ये बस ऐसे ही मैं बता रहा हूं। चलिए शाइन, शाइन का जो we to होता है शोन, शाइन शोन सोन। अब देखिए ये कौन सा कौन सा टाइप है, ये टाइप टू का इरेगुलर VERB है, क्योंकि इसके दो फॉर्म देखिए साथियों, दो फॉर्म क्या है, सेम है, तो टाइप टू का हो गया ये शाइन शोन शोन। अगला इसका, इसका we four क्या है, शाइनिंग, आप सुनते होंगे शाइनिंग स्टार, ठीक है, चमकता हुआ तारा, शाइनिंग स्टार। चलिए अगला वर्ड है सूट। अगला VERB हमारे पास आया है सूट। सूट का मतलब क्या होता है, तो आपने एक जनरली वर्ड सुना होगा फोटो सूट, ठीक है, मतलब सूट का मतलब फोटो निकालना होता है, और एक सूट का मतलब गोली मारना भी होता है। तो सूट का यहाँ पे दो अर्थ होता है, ठीक है। सूट का अर्थ क्या होता है, फोटो निकालना, और सूट का अर्थ क्या होता है, गोली मारना, दोनों सूट का अर्थ होता है। सूट का जो we to बनेगा क्या बनेगा साथियों, सूट का we to suit shot, और सूट शॉट शॉट, ये क्लियर है। चलिए अगला VERB है साथियों श्रिंक। श्रिंक का मतलब क्या होता है, सिकुड़ना। सिकुड़ना मतलब कोई भी चीज बड़ा था वो अंदर से सिकुड़ के छोटा हो गया, ठीक है ना, तो वहां पे हम श्रिंक VERB का यूज करते हैं, ठीक है। श्रिंक, श्रिंक जो है ये हमारा टाइप थ्री में आता है, तीनों फॉर्म क्या है, अलग अलग है। श्रिंक का जो we to बनता है, श्रिंक का श्रैंक, ठीक है, और we three shrunk. अब देखिए यहाँ पे कई बार कंफ्यूज करता है SSC आपको एरर वगैरह में। इसका जो श्रंक जो है ये जो है आपका we three form है, VERB का थर्ड फॉर्म है, लेकिन कई बार आप देखते हो कहीं कई जगह पे श्रंकन लिखा होता है, ये वास्तविक में एडजेक्टिव फॉर्म होता है, ठीक है, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म होता है ये श्रंकन। और अगर कभी कभी एडजेक्टिव के तौर पे इसका यूज करना होता है तो हम श्रंकन का यूज करते हैं, श्रंक का यूज नहीं करते हैं, क्लियर है। तो आप अपने बुक में ये सारी चीजें, सारी इंफॉर्मेशन ऐड करते चलेंगे, ठीक है। चलिए अगला है साथियों सिंग। सिंग इजी वर्ड है, सिंग सैंग संग। सिंग का मतलब क्या होता है, गाना। अगला है सिंक। सिंक का मतलब होता है डूबना। सिंक का मतलब क्या होता है साथियों, डूबना। तो क्या डूबना, तो कोई भी निर्जीव चीज का डूबना, ठीक है। कोई भी जब निर्जीव चीज डूबता है साथियों तो उसको हम वहां पे उस जगह पे हम सिंक VERB का यूज करते हैं, ठीक है। तो आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि सर अच्छा ये तो ठीक है निर्जीव चीज, अगर कोई सजीव चीज डूबे या सजीव चीज को हम डुबाएं तब वहां पे कौन सा VERB यूज करेंगे, तब वहां पे VERB आएगा आपके सामने, ठीक है ना। लेकिन यहां पे मैं बता दे रहा हूं, आगे ये आपके बुक में ऑलरेडी लिखा है, अगर कभी भी हम कोई सजीव चीज को डुबाते हैं ना तो वहां वर्ड यूज होता है ड्रॉन, ड्रॉन का मतलब क्या होता है? डुबाना, ठीक है। ड्रॉन मतलब होता है डुबाना किसी सजीव चीज को। अब ये जो ड्रॉन है साथियों, ये आपका रेगुलर वर्ब में आता है। ये किसमें आता है? ये ये रेगुलर वर्ब में आता है, ठीक है। अगर ये रेगुलर वर्ब में आता है तो अगर हम बात करें जब इसका V2 और V3 बनना होगा तो V2 V3 कैसे बनेगा? सीधा हम इसमें ed ऐड कर देंगे, ठीक है, ड्रॉन्ड। तो ये जो ड्रॉन है ये आ, आगे आप जब इसके बाद अगले अथी में पढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तो वहां पे मैं आपको रेगुलर वर्ब कराऊंगा, वहां पे ये वर्ब आएगा, ठीक है ना। अभी तक अभी बस आपको ये जानना है कि ये जो ड्रॉन होता है इसका मतलब क्या होता है? किसी सजीव चीज को डुबाना, ठीक है। और अगर किसी निर्जीव को डुबाने के बारे में बात हो तब उस वहां पे कौन सा वर्ब का इस्तेमाल करते हैं? तब वहां पे हम सिंक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया। तो सिंक का V2 form क्या होता है? सिंक सैंक संक, ठीक है, सिंक सैंक संक। चलिए अगला है साथियों सिट। सिट का मतलब बैठना, इजी वर्ड है, इजी वर्ब है आपका। Sit sat sat, sit sat sat. ये कौन से टाइप में आ गया? ये हमारा टाइप टाइप टू में आ गया, ठीक है। दो दो फॉर्म क्या हमारा सिमिलर है, ठीक है। चलिए लास्ट नेक्स्ट है साथियों स्ले। स्ले का मतलब होता है वध करना। अब वध करना मतलब कई लोगों को ये समझ में नहीं आता, वध करना का मतलब होता है मारना, ठीक है ना। पहले क्या होता था, पहले आ, के समय में ये सारा ये सारा शुद्ध हिंदी हो गया, जैसे किसी का वध किया जाता था मतलब किसी को काटा जाता था। अब वध करना मतलब भी कैसे, तो गला काट कर, आप यहाँ पे चाहो तो ऐड कर सकते हो, स्ले मतलब गला काट कर, ठीक है। मैं यहाँ लिख नहीं रहा हूं, आप अगर चाहो तो अपने बुक में लिख सकते हो। स्ले मतलब वध करना, कैसे वध करना, तो गला काट कर वध करना, वध करना मतलब होता है मारना, ठीक है। तो स्ले का जो V2 और V3 form होता है, slay slew slay slew slain, ठीक है। स्ले का V2 क्या बनेगा, स्ल्यू, और V3 क्या बनेगा, स्लेन, ठीक है। चलिए अगला आगे बढ़ते हैं। अगला जो वर्ब है साथियों स्पीक। स्पीक का मतलब क्या होता है, बोलना, इजी वर्ब है, स्पीक स्पोक स्पोकन, ठीक है। अब स्पोकन, स्पोकन जो है इसका यूज हम एज ए एडजेक्टिव भी करते हैं। कैसे करते हैं, सबसे फेमस आपने हमेशा सुना, कई बार सुना होगा, क्या सुना है आपने, हमेशा सुना है स्पोकन इंग्लिश, सुना है कि नहीं सुना है? तो यहाँ पे बताओ इंग्लिश क्या है साथियों, इंग्लिश यहाँ पे नाउन है और स्पोकन क्या है, एडजेक्टिव है, पास्ट पार्टिसिपल, ठीक है। स्पोकन इंग्लिश, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है स्पिट। स्पिट का मतलब थूकना। स्पिट स्पैट स्पैट, ये टाइप टू इरेगुलर वर्ब है, स्पिट स्पैट स्पैट, ये क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साथियों स्टैंड। स्टैंड का मतलब, स्टैंड का मतलब खड़ा होना, ठीक है ना, बोलते हैं ना स्टैंड अप। स्टैंड का मतलब खड़ा होना, इसका वीटो क्या बनेगा, stood stood, stand stood stood. चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टील। स्टील का मतलब किसी चीज को चुरा लेना, ठीक है।
स्टील का मतलब किसी भी चीज को, किसी भी वस्तु को चुराना, स्टील का मतलब चुराना। तो स्टील का क्या बनेगा? Steal, stole, stolen, steal, stole, stolen, ठीक है। चलिए अगला स्टिक। स्टिक का मतलब, स्टिक का मतलब होता है चिपकना, किसी चीज से चिपक जाना। स्टिक, स्टक, स्टक, ठीक है। इसका we to we three क्या बनेगा? Stick, stuck, stuck, type two irregular verb. देखिए जैसे मैं अभी बता रहा हूँ ना, वैसे वैसे कभी भी आप इरेगुलर वर्ब करोगे तो माइंड में ये हमेशा अपने आप को याद दिलाते रहना कि ये कौन से type, type one irregular verb, type two irregular verb, type three irregular verb, मतलब इस तरीके से ना और ज्यादा क्लैरिटी आएगी आपको वर्ब फॉर्म्स के बारे में, ठीक है। चलिए अगला वर्ब है साथियों स्ट्राइक। देखिए स्ट्राइक का मतलब होता है किसी पे चोट मारना, मतलब जैसे हथौड़े से चोट मारते हैं ना, स्ट्राइक करते हैं, स्ट्राइक मतलब चोट मारना। साथ ही साथ स्ट्राइक का मतलब हड़ताल करना भी होता है। देखिए स्ट्राइक अगर नाउन फॉर्म में यूज हो, देखिए मैंने नीचे लिख रखा है, अगर स्ट्राइक नाउन हो तो इसका मतलब हड़ताल होता है, लेकिन अगर ये वर्ब बन जाए तो हड़ताल करना। इसका we to we three क्या बनेगा स्ट्राइक का? स्ट्रक, स्ट्रक, ठीक है, स्ट्राइक, स्ट्रक, स्ट्रक, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट। अगला जो वर्ब है साथियों स्वेयर। स्वेयर का मतलब क्या होता है? शपथ लेना। जैसे बोलते हैं ना I swear, हम, हम, अ, ये बोलते हैं कभी भी किसी को कोई बात पे विश्वास नहीं होता है तो हम उसको मतलब क्या, मतलब जैसे बोलते हैं ना हिंदी में कसम खाते हैं, तो बोलते हैं ना I swear, मतलब मैं शपथ ले रहा हूँ, कसम खा रहा हूँ अपना कि मैं सही बोल रहा हूँ। ऐसे जनरली हम लोग यूज करते हैं। तो I swear, swear यहाँ पे वर्ड है, इसका जो we to बनेगा स्वेयर, सोर और स्वॉर्न। अब देखिए ये जो वर्ब है ये कई बार आपको दिख, देखने को मिलता है, आप समझ नहीं पाते। जैसे अगर कभी भी आपको ये वर्ड दिख गया, ठीक है, we three form swear का, तो कई बार है ना हम पहचान नहीं पाते हैं कि ये स्वेयर का है। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि वर्ब फॉर्म आप याद करिए, ठीक है। इससे क्या होगा ना कि जब आपको ये सा, ये सारे वर्ब फॉर्म कभी आपको दिखे, आपको लगेगा नहीं अच्छा ये तो स्वेयर का we three form है, ठीक है। आपको याद, ये सारी, सारे वर्ब फॉर्म आपके बुक में जितने भी दिए गए सारे वर्ब फॉर्म याद होना है, ठीक है, याद करना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्विम। स्विम का मतलब क्या होता है? तैरना। स्विम, स्वैम, स्वम, ठीक है। अगला है स्विंग। स्विंग का मतलब होता है झूलना, ठीक है, स्विंग का मतलब झूलना, स्विंग, स्वंग, स्वंग। अगला है टेक। टेक का मतलब, टेक मतलब लेना, ठीक है ना, टेक का मतलब लेना, जैसे बोलते हैं ना गिव एंड टेक, ठीक है, गिव एंड टेक, गिव मतलब देना, टेक मतलब लेना। तो टेक, टेक का वीटो क्या बनेगा? टेक, टुक, टेकन। चलिए अगला जो वर्ब है साथियों वो है आपका टेयर। अब देखिए टेयर मैंने यहाँ पे, मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, ये जो वर्ब है ये टेयर ही है। अगर कोई लोग इसको टीयर पढ़ते हैं तो टीयर का मतलब आंसू हो जाता है, ठीक है। अगर इसका अर्थ फाड़ना हो, ठीक है ना, कोई जैसे कपड़े को फाड़ते हैं तो उसको, इसका जो हम उच्चारण करते हैं साथियों वो टेयर कहते हैं, ठीक है ना। तो टेयर हो गया, टेयर का मतलब फाड़ना, ठीक है, टेयर, टोर, टॉर्न, ठीक है। इसको आप क्या पढ़ेंगे, इसको आप पढ़ेंगे टेयर, we to क्या होगा टोर, we three क्या होगा टॉर्न, ठीक है, याद रखना है ऐसे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साथियों वेयर। वेयर का मतलब पहनना, ठीक है। कई लोग इसको भी गलत उच्चारण करते हैं। वेयर, वेयर का we to क्या हो गया? Wear, wore, worn, wear, wore, worn, clear. अगला है वीव। वीव का मतलब बुनना, जैसे है ना जाल बुना जाता है, ठीक है, तो उसको वहां पे हम यूज करते हैं वीव, ठीक है। वीव मतलब बुनना, वीव, वोव, वोवेन। अगला है साथियों विन। विन इजी VERB है, विन, वॉन, वॉन, ठीक है। ये टा-, अ, कौन सा टाइप का हो गया ये? दो सिमिलर है ना, टाइप टू इरेगुलर VERB. चलिए अगला आते हैं, अगला आते हैं साथियों, अगला है वाइंड। वाइंड का मतलब क्या होता है? वाइंड का मतलब होता है चाबी लगाना, ठीक है ना। वाइंड का मतलब क्या होता है? चाबी लगाना। अगर ये सेम जो इसको हम पढ़ रहे हैं वाइंड, अगर ये नाउन फॉर्म में हो तो ये हवा हो जाता है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? हवा। लेकिन जो इसका हम उच्चारण करते हैं साथियों, ये वाइंड नहीं बोलते हैं, इसको हम विंड बोलते हैं, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं विंड, क्लियर है। लेकिन क्या हम इसको विंड बोलेंगे? नहीं, इसको हम क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे वाइंड। इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे वाइंड, ठीक है। तो वाइंड का मतलब क्या हो गया? चाबी लगाना। तो वाइंड, वाउंड, वाउंड, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे? वाइंड, वाउंड, वाउंड। लेकिन अब देखिए कैसे कैसे, अ, अ, कहाँ कहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है। जैसे यहाँ पे वाउंड, लेकिन अगर जब इस ये नाउन फॉर्म में होता है ना, ये सेम अगर नाउन फॉर्म में होता है तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है घाव। जब ये नाउन फॉर्म में होता है तो इसका उच्चारण यहाँ पे हम क्या कर रहे थे? वाउंड। लेकिन इसका उच्चारण क्या करते हैं साथियों? इसका उच्चारण करते हैं वुंड। इसका उच्चारण क्या करते हैं? इसका उच्चारण वुंड करते हैं। वुंड का मतलब घाव, ठीक है। क्या ये चीज क्लियर है? अब देखिए, अब यहां पे आप ये we three form था, लेकिन अगर ये जो वुंड है ये we one के तौर पे यूज हो तो इसका मतलब क्या होता है? घाव करना, यानी किसी को जख्मी करना, किसी को चोट पहुंचाना, ठीक है ना। तो अगर ये नाउन फॉर्म में हो वुंड, इसका मतलब घाव। VERB फॉर्म में हो, अगर ये जब VERB फॉर्म में आएगा तो इसका मतलब जख्मी करना, ठीक है, क्लियर है। और ये जो वाइंड था, वाइंड का मतलब क्या हो गया? चाबी लगाना, मतलब सबका अलग अलग अर्थ। तो जब ये, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब, ठीक है ना। बाकी इजी वाला तो सबको याद होता है, ठीक है ना। ये सब जहां कंफ्यूजन है, देखिए आप we one से भी कंफ्यूज कर रहा है, ये आपको we three से भी कंफ्यूज कर रहा है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साथियों राइट। राइट मतलब लिखना, इजी VERB है। राइट, रोट, रिटन, ठीक है, रिटन लेटर। अगला देखिए राइट, रिंग। रिंग का मतलब होता है निचोड़ना। निचोड़ना मतलब जब आप कपड़े धोते हो तो कपड़े, जब आप कपड़ा जब धुल चुका होता है तो आप क्या करते हैं, उसको निचोड़ते हैं, यानी पानी उससे हटाते हैं। तो रिंग का मतलब क्या हो गया साथियों? निचोड़ना, ठीक है।
रिंग का वीटो क्या बनेगा? रिंग का रंग रंग, रिंग रंग रंग। क्लियर है ये? तो साथियों ये इरेगुलर वर्ब मतलब ग्रुप वन आपके बुक में जैसे दिए गए थे वो खत्म हो चुका है, ठीक है। तो आज का सेशन ज़्यादा लंबा नहीं खींचते हैं, ठीक है, यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you. आप टेलीग्राम से जुड़ जाओ, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से आप जुड़ जाइएगा, और अगर कुछ पूछना है तो आप इंस्टाग्राम से जुड़ जाइएगा, ठीक है। इंस्टाग्राम की आईडी आप ये चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। तो आप इंस्टा, अगर कोई आपको सवाल है, तैयारी में कोई दिक्कत आ रही है तो इंस्टाग्राम से जुड़ जाइएगा, और अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से जुड़िएगा। तो चलिए साथियों, अगले सेशन में मिलते हैं इसी जोश, इसी उत्साह के साथ। सेशन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए thank you, जय हिंद।